23 अप्रैल और 24 अप्रैल का दिन तुला राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी इन दो दिनों के राशिफल के बारे में। ये दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे और किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे। आपके लिए सबसे अधिक शुभ समय कौन सा रहेगा पूरे दिन में से, और वो कौन सा समय पूरे दिन में होगा जिस समय अवधि में आपको ध्यान रखना होगा। तो सारी चीज़ें आपको विस्तार से जानने को मिलेंगी, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करके जाएं। तो चलिए पहले इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में हम बात कर लेते हैं। तेईस अप्रैल का जो दिन है ये मंगलवार का दिन है और ये चैत्र मास की पूर्णिमा तिथि है और इस पूर्णिमा तिथि के दिन हनुमान जन्मोत्सव भी मनाया जाएगा। इस दिन हनुमान जी का जन्म हुआ था। चित्रा नक्षत्र रहेगा, वज्र नाम का योग बना हुआ है और चंद्रमा सुबह को ही राशि बदलकर तुला राशि में आ जाएंगे, यानी कि आपकी लगन में प्रवेश कर जाएंगे। सूर्य मेष राशि अश्विनी नक्षत्र में बैठे हुए हैं। अब बात करते हैं उस समय की जब आपको सावधानी, यानी कि कोई भी नया काम नहीं करना है, किसी भी शुभ कार्य को नहीं करना है। वो होगा राहु काल का समय शाम को तीन बजकर छत्तीस मिनट से पाँच बजकर चौदह मिनट तक। अगर हम शुभ कार्य के लिए बात करें तो सुबह के ग्यारह बजकर तिरपन मिनट से दोपहर बारह बजकर छियालीस मिनट तक का शुभ समय है। शाम को छः बजकर पचास मिनट से शाम के सात बजकर बारह मिनट तक का शुभ समय रहने वाला है। अब 24 अप्रैल की अगर बात की जाए तो ये दिन बुधवार का दिन है और कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि रहेगी। स्वाति नक्षत्र रहेगा, सिद्धि नाम का योग बना हुआ है। चंद्रमा तुला राशि में ही है, सूर्य मेष राशि अश्विनी नक्षत्र में। राहु काल का समय दोपहर बारह बजकर उन्नीस मिनट से एक बजकर अट्ठावन मिनट तक है और जो शुभ समय शाम को छः बजकर इक्यावन मिनट से शाम के सात बजकर तेरह मिनट तक और दोपहर में तीन बजकर छः मिनट से चार बजकर पचास मिनट तक। तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इनका जो प्रभाव है वो कैसा आपको देखने को मिलेगा, चलिए जानते हैं। पहले बात करेंगे तेईस अप्रैल के बारे में। तो तेईस अप्रैल का जो दिन है ये चैत्र माह की पूर्णिमा तिथि का दिन है और इस दिन का बड़ा महत्व होता है और धार्मिक मान्यताओं की माने तो इस दिन हनुमान जी का जन्म भी हुआ था। तो आज के दिन जो चंद्रमा है उन उसको पिंक मून भी कहा जाता है या सुपर मून के नाम से भी जानता जाना जाता है। वैसे तो जो पूर्णिमा का दिन है माँ लक्ष्मी को समर्पित होता है, धन धान्य की प्राप्ति होती है, माँ लक्ष्मी की आराधना की जाती है। लेकिन हनुमान जी के अभी आज दिन है तो उनके आशीर्वाद से भी सुख सौभाग्य में वृद्धि होगी। तो इन दोनों ही चीज़ों के लिए आप आज मंत्रों का जाप और उपाय ज़रूर कर सकते हैं। राशिफल के बारे में जानते हैं कि जो तुला राशि के लोग हैं उनके लिए आज का दिन कैसा रहेगा।
तो देखिए, तुला राशि के लोगों के लिए आज कुछ खर्चे के योग तो बन रहा है कि आप कुछ खर्चा करते हुए दिखाई देंगे। जो चंद्रमा की स्थिति है, चंद्रमा आज अपने पूर्ण प्रभाव में है, यानी कि फुल मून में है और आपके लगन में बैठे हैं, तो आपका व्यक्तित्व भी उसी तरह चमकेगा, क्योंकि ये आपका जो पहला भाव यानी कि लग्न है वो आप खुद हैं और जहां बैठकर चंद्रमा आपके लिए अच्छी योग बना रहे हैं। आज खर्चे तो होंगे लेकिन आपके साथ इनकम के साधन भी बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। कुछ लोग आज बड़े जॉब में खुशी का अनुभव कर पाएंगे, अपने पैकेज को लेकर आप बड़े खुशी का अनुभव कर पाएंगे और जो धन का प्रबंधन है उसको बड़ा होशियारी से आपको करना होगा। कुछ नए बजट बनाएं तो अच्छा रहेगा। अपनी आर्थिक स्थिरता को लाने के लिए आप कुछ फैसले जो ले रहे हैं वो सोच समझ के रहें। स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखना है, स्वास्थ्य थोड़ा प्रभावित होता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन कुछ अच्छी चीज़ें होंगी। सबसे अच्छा जो दिन है धन संपत्ति के मामले में है। कोई आपका लंबे समय से मुआवजा अगर अटका हुआ था तो आपका मुआवजा मिल सकता है, या फिर जो कर्ज था उस कर्ज से भी मुक्ति का दिन है। वैसे भी हनुमान जी की आराधना से, हनुमान जी की पूजा अर्चना करने से कर्ज मुक्ति का योग भी बनता है। पारिवारिक जीवन ठीक ठाक है। व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए आज का दिन बेहद अच्छा है। कोई आपकी पेंडिंग पड़ी हुई योजना उस पर आज आप काम कर सकते हैं, उसको पूरा करने की दिशा में आप रहेंगे और शाम तक आप काफ़ी ज़्यादा बिजी भी रहेंगे। दिन भर मन लगाकर काम करेंगे। शाम का समय बेहद अच्छा रहेगा। अपने पुराने दोस्तों के साथ आपका समय बीतेगा या जीवन साथी के साथ कुछ पुरानी यादों को ताज़ा आप कर सकते हैं। ये जो स्थितियां हैं, बाकी ग्रहों की स्थितियां अगर आप देखें तो आपके पास अगर कोई ऐसी योजना है जिस पर आप काम कर रहे हैं और आपको उस पर ज़्यादा समय देना है तो उसके लिए हो सकता है थोड़ी हड़बड़ी आप दिखाना चाहें, लेकिन हड़बड़ी आपको नहीं दिखानी है। अपने काम को सही तरीके से करना है। शाम का समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और लाल रंग इस दिन बहुत ही शुभ रहेगा, या फिर आप कह सकते हैं भगवा रंग आपके लिए बहुत ही शुभ रहने वाला है। आज के दिन अगर आप चंद्रमा को भी अर्घ्य देंगे तो चंद्र दोष से भी मुक्ति मिलती है। तो काफ़ी अच्छा ये दिन आपके लिए रहने वाला है। अब 24 अप्रैल की बात करते हैं। 24 अप्रैल का दिन देखिए, इन दो दिनों में दो ग्रहों का राशि परिवर्तन भी है। 23 अप्रैल को शुक्र जो आपके राशि के स्वामी है वो मेष राशि में प्रवेश कर जाएंगे, सूर्य और गुरु के साथ युति करेंगे। और ये जो 24 अप्रैल का दिन है, इस दिन मंगल का राशि परिवर्तन होगा। मंगल मीन राशि में राहु के साथ अंगारक योग का निर्माण भी करेंगे। अभी जो 24 अप्रैल का दिन होगा, इस दिन चंद्रमा आपके लगन में ही होंगे और आज आप अपने हाल ही में अपने घर पर, कार्यस्थल पर दूसरों को अपने विचारों से अवगत कराने की कोशिश करेंगे। हो सकता है कुछ लोगों के विरोध का सामना भी करना पड़ जाए, लेकिन आपको अपनी बातें मनवाना आती है।
क्योंकि जो तुला राशि के जातक होते हैं वो चीज़ों में बैलेंस करना जानते हैं और अपनी बातों के ज़रिए ही आप बात मनवा लेते हैं। तो इस ये चीज़ें आपकी आज काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होंगी। अपनी बात को मनवाने के लिए आप अपनी मीठी वाणी का प्रयोग कर सकते हैं। लगातार कोशिश करते रहेंगे तो आपकी बातें सुनी जाएंगी। निराश ना हो, अपने मार्ग पर अडिग रहें। अंत में जीत जो है वो आपकी ही होगी, तो बस थोड़ा सा सब्र आपको रखना होगा। कुछ खर्चे इस दिन भी रहेंगे आपके लिए और घरेलू खर्चे ज़्यादा होते हुए दिखाई दे रहे हैं। घर में कोई बुज़ुर्ग हैं तो उनकी दवाइयों पर भी खर्चा हो सकता है, लेकिन चीज़ें जो हैं हमेशा बदलती रहती हैं, कभी एक सा समय नहीं होता, हमेशा फ्लक्चुएट करता रहता है। तो जो समय है उसको आसानी से आप देख सकते हैं, आसानी से बिता सकते हैं। आज का दिन रिलेशंस के मामले में अच्छा है। किसी रोचक व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है, कुछ अच्छे मौके भी आपके हाथ में होंगे। अपनी भावनाओं को आप व्यक्त करना चाहते हैं तो उसके लिए आप साहस जुटा रहे हैं तो आज का दिन अच्छा रहेगा। जो समय आपके लिए सबसे शुभ है उस समय अवधि में आप इस कार्य को कर सकते हैं और सफलता आज आपको अपने कुछ कार्यों के द्वारा ज़रूर मिलने वाली है, जिसके द्वारा आपकी ज़िंदगी में कुछ बदलाव होंगे, यानी कि ज़िंदगी का रुख आपका बदल सकता है। कुछ ऐसी चीज़ें भी आज आपके लिए हो सकती हैं। माँ लक्ष्मी की आराधना ज़रूर करें, दोनों ही दिन करेंगे बहुत अच्छा रहेगा। एक तो पूर्णिमा का दिन है ही, क्योंकि आपकी राशि के स्वामी होते हैं शुक्रदेव, जो माँ लक्ष्मी के उपासक हैं। तो आपके लिए हर तरह से माँ लक्ष्मी की उपासना करना, उनको लाल पुष्प अर्जित करना और उनके मंत्रों का जप करना बेहद शुभ रहने वाला है। और हनुमान जी की आराधना तो तेईस अप्रैल हनुमान जी की आराधना करेंगे। जो 24 अप्रैल का दिन है, जो मंगल राहु के साथ आ रहे हैं, तो उसकी वजह से आपको थोड़ा सा स्वास्थ्य के प्रति सावधानी रखनी होगी। वाहन चलाते समय आप सावधानी रखेंगे तो अच्छा है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।